सोलन जिला के एक शेत्री अस्पताल वा MMU अस्पताल में कोरोना टीका करण की शुरुवात की गई शुभरंब अवसर पर उपायुक्त सोलन केसी चमन मौजूद रहे इस टीका करण से पूर्व सोलन अस्पताल में हाई प्रोफाइल ड्रामा देखने को मिला जिनको पहले टीका लगना था वे वैक्सिन केंद्र तक पहुंचे ही नहीं और विभाग द्वारा चतोट्थ श्रेणी के करमचारी को वैक्सिन केंद्र लाया गया लेकिन वो टीका लगाने से साफ मुकर गया आननफानन में ये सारी प्रक्रिया पूरी की गई और नजदी की सेंटर में टीका लगवाया जाएगा का आगाज आप सबके सामने हो चुका है और यह जो को रहना जो को भी शीर्ड है सीरम इस शीट आफ इंडिया की जो हमें तीका के लिए वैल जिस्टिक में आई है इसका अभी पहले हेल्थ केर वर्कर्स को लगाया गया है जैसे आपने देखा कि डॉक्टर शालिनी का अटो रडन्डमाइजेशन से जो नाम सामने आया है कंपुटर से जनिट हुआ है तो पहला लगाया गया है और इसमें एक की वाई कंसंट थेशन है और यह एक लोग हर एक हमारे जीशा आवासी है जैसे जैसे उनको नो मुभाइल में जुटेश्टेशन आटमेटिकली आता बग वहीं कोरोना का टीका लगाने के बाद डॉक्टर शालीनी ने कहा कि ये एक नॉर्मल प्रक्रिया है उन्हें ने कहा कि स्वास्था कर्मियों सहित अन्य लोगों को भी टीका करन के बारे में जागरुक करने की आवश्यक्ता है प्रब्लम नी थी लगाने में तो मैंने लगवा लिए लगवा लिए बिल्कुल भी लगवाएं वह भी फील सेफ फील करेंगे लगवाने के बाद अलाकि उनको प्रकॉशन्स लेनी पड़ेंगी वैक्सिन लगाने के बाद भी लेकिन और बीमारियों के लिए भी तो हम इसे पूर्वचन स्वास्थे कर्मियों को पहले वैक्सिन लगनी थी वे वैक्सिन केंडर तक नहीं पहुँचे आनन फानन में स्वास्थे विभाग ने चतुर्थ श्रेणी के करमचारियों को वहां जबरदस्ती वैक्सिन केंडर पहुँचाया करमचारी चेतराम ने बता आते हैं तो वो भी अवश्य लगवाएंगे। पर जो मेरे से पहले लिस्ट में पहले उनको लगाई जाए। ब्यूरो रिपोर्ट सिटी चैनल सोलन।